Hello guys, welcome back to my channel. और मैं लेके आया हूँ चैनल, मैं आपके लिए लेके आया हूँ बहुत अच्छी सी वीडियो इंटरनेशनल बिजनेस की। सरकार देखो, मैं आपको पहले बताता हूँ, मैंने अभी छोटे छोटे से टॉपिक रहने दिए हैं क्योंकि मैं पहले आपको इन चार पांच यूनिट में कराना चाहता हूँ पूरा कॉन्सेप्ट इंटरनेशनल बिजनेस का, और फिर वो छोटे छोटे क्वेश्चन होते हैं जैसे कि डब्ल्यू टी ओ, एशियान, ये सब क्या होते हैं, ये अलग से करा दूंगा बहुत ही सिंपल तरीके से। पहले मैं आपको पकाना चाहता हूँ इंटरनेशनल बिजनेस में, मतलब कि ऐसा करना चाहता हूँ कि आपको पता हो इंटरनेशनल बिजनेस होता क्या है। तो फर्स्ट चालू करते हैं ज़्यादा बकवास ना करके। तो भाई यूनिट टू में पहला टॉपिक है भाई country based theory. Country based theory मतलब भाई इंटरनेशनल बिजनेस कोई करता है, क्यों करता है? तो भाई पहले ज़माने में तो कुछ ज़्यादा पढ़े लिखे लोग थे, आपको पता ही है जैसे कि, तो मेरे भाई पहले ज़माने में तीन थ्योरी बनाई गई थी। थी तो है तो बहुत सारी थ्योरी, लेकिन आपके इंटरनेशनल बिजनेस में जो पेपर में आती है वो तीन थ्योरी हैं। तो भाई पहले का नाम है Absolute Advantage, दूसरे का नाम है comparative advantage और तीसरे का नाम है HECKSCHER Advantage. भाई ये सब क्या गंदे गंदे से नाम है, हमें तो समझ में नहीं आ रहे। पहला नाम तो समझ में आता है ना आपको, क्या? Absolute Advantage. अब ये है क्या, पहले इसे बहुत अच्छे से समझते हैं क्योंकि पेपर में आपको थोड़ा सा लिखा हुआ चाहिए अच्छा सा। तो Absolute Advantage होता क्या, पहले इसे समझते हैं। दोस्त आपको पता है कि हम इंटरनेशनल बिजनेस कब करना पसंद करते हैं? तो इंटरनेशनल बिजनेस करना हम तब पसंद करते हैं जब अगर मेरे को अपने देश में मिल रहा है एक रुपया और मुझे लग रहा है कि अगर मैं विदेशों में यही काम करूँगा तो मुझे वहाँ से थोड़ा पैसा मिल सकता है फालतू, तो मैं करूँगा नहीं करूँगा? करूँगा भाई, सीधी सी बात है। तो भाई Absolute Advantage कुछ इसी तरह का कॉन्सेप्ट है, थोड़ा सा समझते हैं क्या लिखा है। तो पहला पॉइंट लिखा है कि Absolute Advantage की अगर मैं बात करूँ तो Absolute Advantage theory जो दी थी इंटरनेशनल बिजनेस की, वो 1776 में एडम स्मिथ ने दी थी। किसने दी थी? एडम स्मिथ ने क्वेश्चन किया था किसके अंदर? The wealth of nation, एक बुक इनने छापी थी होगी कि उसमें the wealth of nation book के अंदर 1776 में एडम स्मिथ जब एक बहुत बड़े इकोनॉमिस्ट थे, उन्होंने बात करी थी किसके बारे में, इस थ्योरी के बारे में। क्या? तो उन्होंने कहा था trade between two country should not be restricted by government. इन्होंने कहा भाई देखो सीधी सीधी बात है, आप जो अपने देश से अपनी सरकार से अपना बिजनेस वो सोचते हैं कि हम बताएंगे कौन सा बिजनेस करना है, ये ऐसा कभी नहीं होना चाहिए। इनका मतलब था कि भाई the trade between two country, दो कंट्री आपस में जो ट्रेड करती है, लेन देन करती है, ये कभी भी रिस्ट्रिक्ट किसके द्वारा ना करा गया हो, सरकार द्वारा। कैसे भाई? ये बोल रहे हैं he stated flow of works depend on naturally according to the market force. ये हमेशा डिपेंड होना चाहिए किस पे, मार्केट फोर्स पे। मार्केट फोर्स मतलब मार्केट की डिमांड और मार्केट की सप्लाई पे, कि जब भी आप इंटरनेशनल बिजनेस करो तो वो सरकार ना डिसाइड करे कि भाई इस पर रोक दो, इस काम को चलने दो, ये डिपेंड हो मार्केट फोर्सेस पे। किस पे? मार्केट फोर्स पे। सबसे सीधी बात है, अगर मैं सब्जी का काम करता हूँ तो सब्जी का काम में मैं वो ना लाऊँ जो मुझे सरकार बोले, मैं वो बनाऊँ जो मुझे दिख रहा हो डिमांड किस चीज़ की है। पक्की बात है। आगे आ जाओ। फिर बोल रहे हैं कंपनी जनरेट करनी थी एफिशिएंसी। एफिशिएंसी मतलब भाई कंपनी चाहती थी कि हर क-, मतलब कं-, ये जो हमारे एडम स्मिथ थे ये चाहते थे कि लोग अगर काम करें ना इंटरनेशनल बिजनेस में, तो इंटरनेशनल बिजनेस में वो काम करें जिस चीज़ में उनकी एफिशिएंसी है, जिस चीज़ में उनकी एफिशिएंसी है, जिस चीज़ में वो अच्छे हैं, जिस चीज़ को वो बहुत जल्दी कर सकते हैं। अगर भाई एक बात बताओ, सीधी बात है, अगर मैं Absolute Advantage देखूँ तो मैं अपने अपने अंदर एडवांटेज देखूंगा, उसमें नहीं देखूंगा जो सरकार मेरे से ज़बरदस्ती करवा रही है। तो मेरा कहने का मतलब ये है कि भाई सीधी बात है, ये फ्री इकोनॉमी चाहती है, हम सरकार पर डिपेंड होना चाहते, तो वो इकोनॉमी, पहली बात तो ये जो कॉन्सेप्ट है ये कौन सी इकोनॉमी में लगता है, ये लगता है फ्री इकोनॉमी में, जहाँ पे सरकार का ज़्यादा इंटरवेंशन होता नहीं है। तो दोबारा समझते हैं इस पूरी पूरी थ्योरी को। Absolute Advantage theory ये रखी गई थी किसके द्वारा, एडम स्मिथ के द्वारा 1776 में। उन्होंने इसके बारे में डिस्क्राइब किया गया था किसमें, उन्होंने समझाया था किसमें, इसके बारे में समझाया था कि 1776 में वेल्थ ऑफ नेशन में, किसमें, वेल्थ ऑफ नेशन में इसके बारे में समझाया गया था। क्या बताया था उन्होंने, कहा था trade between two country should not be restricted by government, government decide ना करे कि हमें कौन सा काम करना है कौन सा काम नहीं करना। और बोला गया था भाई हमारा ना जो फ्लो होना चाहिए गुड्स एंड सर्विस का वो काफ़ी फ्री होना चाहिए। कैसा होना चाहिए, काफ़ी फ्री होना चाहिए। फ्री क्यों होना चाहिए भाई, सीधी बात है, अगर हम फ्लो फ्री फ्लो में काम करेंगे तो भाई क्या होगा, और फ्री मुफ्त वाला फ्री नहीं, मतलब हमें कोई रोकथाम ना हो, हमें कोई इंटरवेंशन ना, रुकावटें ना पड़े। और इन्होंने साफ कहा था कि भाई हम तो वो बात करेंगे जिसमें हमारी एफिशिएंसी हो, ताकि बंदा जब बार बार एक ही काम करेगा तो क्या बन जाएगा उसका, एफिशिएंट, बेनिफिट, बेनिफिशियल बन जाएगा, उस काम को बहुत जल्दी करेगा, बेनिफिट होगा नहीं होगा। तो इस थ्योरी को कहा गया था क्या, Absolute Advantage. क्लियर। अब आ जाओ दूसरे कॉन्सेप्ट पे, comparative advantage. कौन सा, comparative advantage. अब comparative advantage था क्या, comparative advantage का मतलब था, comparative advantage का मतलब था कि डेविड रिकार्डो ने, किसने, डेविड रिकार्डो ने 1817 में, 1817 में कॉन्सेप्ट रखा। ये किसने रखा था, 1776 में एडम स्मिथ ने। ये किसने रखा था, डेविड रिकार्डो। ये भी एक बहुत बड़े इकोनॉमिक्स थे, इंग्लिश इकोनॉमिक्स थे। अब इन्होंने क्या करा, डेविड रिकार्डो के अकॉर्डिंग, भाई एक बात बताओ, तुम अपनी एफिशिएंसी देख रहे हो, नहीं है सामने वाली कंट्री में जरूरत तो क्या करोगे, मानते नहीं मानते हो? तो भाई डेविड रिकार्डो का कहना था, भाई सीधी सीधी बात है, आप वो काम करो जो कंपैरेटिवली दो देशों की तुलना करें तो भाई सामने वाले में हमारा फ़ायदा हो रहा हो। कैसे भाई, जो चीज़ आप बना रहे हो बहुत अच्छे से बना रहे हो, सामने वाली कंट्री में बन रहा है तो क्या कर लोगे, ये दिक्कत आ गई ना। तो भाई सीधी बात है, कंपैरेटिव स्टडी का मतलब होता है, comparative advantage का मतलब होता है कि आप अपने इकोनॉमी के अंदर जो प्रोड्यूस कर रहे हो वो वो करो जो सामने वाली कंट्री में अगर बेचना चाहते हो इंटरनेशनल में, कि जो सामने वाले में दिक्कत हो, मतलब सामने वाला ना कर पा रहा हो। सीधी बात है, अगर सामने वाला भी उस चीज़ में एफिशिएंट होगा तो भाई तुम्हारा करने का फ़ायदा क्या होगा। तो आप सीधा क्या बोलोगे, comparative advantage में डेविड रिकार्डो का कहना था कि आप अगर इंटरनेशनल बिजनेस करते हो तो अपने माइंड में अपनी स्किल तो रख रहे हो, अच्छी बात है, लेकिन साथ साथ में देखो वो सामने वाली कंट्री के अंदर चीपर होना चाहिए, सामने वाली कंट्री के अंदर उस चीज़ की कमी होनी चाहिए, वरना जो तुम बना रहे हो अगर सामने वाली कंट्री भी उस चीज़ में एफिशिएंट हो तो फ़ायदा क्या होगा फिर, मानते नहीं मानते हो? तो कभी भी इंटरनेशनल बिजनेस किया जाता है तो वो कैसे किया जाता है, एक तरीके से क्या देख के इसे थोड़ा मंदा कर ले, क्या कर देखा जाता है, तो उसकी वैल्यू को देख के किया जाता है। कोई दिक्कत तो नहीं है, प्रॉपर हो गया। अब आते हैं आगे, अब बात ये आती है भाई ये बताओ आप, HECKSCHER स्टडी क्या थी? HECKSCHER स्टडी क्या था कि भाई अगर तुम्हें कभी भी अपनी इकोनॉमी में इंटरनेशनल बिजनेस करना है तो वो ये दोनों रखे के रखे रह जाएंगे अगर इसकी बात नहीं सुनी। तो उन्होंने बोला कैसे? ये कहता है कि भाई आज चाइना इतनी आगे है, चाइना इतना ज़्यादा इंटरनेशनल बिजनेस कर रहा है, क्यों कर रहा है? क्योंकि उसके गुड्स बड़े चीपर होते हैं। अब हमने कहा चीपर क्यों होते हैं? क्योंकि उसके पास टेक्नोलॉजी है। टेक्नोलॉजी क्या है? क्योंकि उसके यहाँ पे भाई रिसोर्सेज है। वो देखता है अपने गुड, अपने देश के resources, land, labour, capital, entrepreneur, ये तो देखता है वो, भूमि, पूंजी, श्रम, उद्यमी। तो भाई 1990 में एली HECKSCHER का कहना था कि comparative advantage होना हो बहुत अच्छी बात है, लेकिन इंसान को अपनी कंट्री के रॉ मटेरियल भी देखने चाहिए। मानो सामने वाली कंट्री में किसी चीज़ की प्रॉब्लम है और भाई तुम्हारे पास वो रिसोर्स अवेलेबल नहीं है, तुम थप भी लगे पड़े हो, तो ऐसा नहीं, आप साथ में क्या देखो, अपनी कंट्री के रॉ मटेरियल भी चेक करो कि भाई सीधी बात है आप उसकी सप्लाई फास्ट कर सकते हो नहीं कर सकते हो। अगर आप सप्लाई फास्ट कर पा रहे हो तो भाई आपके लिए HECKSCHER स्टडी बहुत बढ़िया है, आप उस पर काम करो जो HECKSCHER स्टडी से आपको बेनिफिट दे रहा हो। क्योंकि जैसे एग्जांपल दिया मैंने चाइना का, चाइना चीपेस्ट कॉस्ट में चीज़ों को प्रोड्यूस प्रोवाइड करवा रहा है और कितना आ गया है, वर्ल्ड की सबसे नंबर वन इकोनॉमी है नहीं, तो उसका क्या कॉन्सेप्ट है, HECKSCHER स्टडी, मतलब HECKSCHER Advantage. वो चाहता है कि भाई मेरी कंट्री वो बनाए जो हम चाहते हो। कोई डाउट तो नहीं है? तो I hope आपको ये तीनों स्टडी समझ में आई हो। ये वीडियो सिर्फ तीन स्टडी के लिए, आप इसको अच्छे से करना, बहुत प्रॉपर करना, क्योंकि मेरे भाई सीधी सी बात है, ये पेपर में एक स्टडी आ सकती है। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।